Hello students, career point education के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर आपका स्वागत है। मध्य प्रदेश कांस्टेबल परीक्षा की तैयारी कर रहे, आरक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए एक बड़ी खबर है कि इसकी रूल बुक रिलीज़ कर दी गई है PEB के द्वारा। उसमें नियम पुस्तिका में आवेदन भरने की तिथि, परीक्षा की तिथि, उसकी फ़ीस, कितने पोस्ट हैं, इन सब की जानकारी दी गई है। तो चलिए देखते हैं कि उनकी जो नियम पुस्तिका है यानी कि रूल बुक है उसमें कौन कौन सी जानकारी साझा की गई है। तो सबसे पहले रूल बुक में ऑनलाइन आवेदन भरने की प्रारंभ तिथि दे रखा उन्होंने कि इकतीस दिसंबर 2020 से ऑनलाइन आवेदन किए जा सकते हैं और लास्ट डेट होगी उसकी चौदह जनवरी 2021 तक। इसके बाद अगर आप फॉर्म भरते टाइम कोई प्रॉब्लम या कोई गलती होती है तो उसको एडिट करने की इकतीस दिसंबर से चालू होकर के उन्नीस जनवरी तक आप फॉर्म को एडिट कर सकते हैं। इसके बाद उन्होंने बताया परीक्षा दिनांक एवं दिन, तो परीक्षा तिथि का भी निर्धारण कर दिया गया है कि छः मार्च 2021 से छः मार्च 2021 से परीक्षा स्टार्ट होगी। क्लियर, यहाँ पे फॉन्ट थोड़ा सपोर्ट नहीं किया है, तो 6 मार्च 2021 से परीक्षा स्टार्ट हो जाएगी ऑनलाइन बेस पर। फिर इसके बाद उन्होंने परीक्षा शुल्क के बारे में जानकारी दी है कि अगर आप एक प्रश्न पत्र के लिए या दो प्रश्न पत्र के लिए आवेदन करते हैं, दो प्रश्न पत्र के लिए आपको सात सौ रुपये प्लस विभागीय शुल्क सौ रुपये यानी कि आठ सौ रुपये देय होगा। अगर एक प्रश्न पत्र के लिए कोई जनरल कैटेगरी यानी ओपन कैटेगरी का छात्र करता है तो पाँच सौ रुपये प्लस सौ यानी कि छः सौ रुपये उसको देना होगा। अगर किसी रिजर्व कैटेगरी का है, S C, S T, O B C या फिर बोले फिजिकल हैंडीकैप छात्र है एम पी स्टेट का, तो उसको दो प्रश्न पत्र के लिए तीन साढ़े तीन सौ रुपये प्लस फिफ्टी यानी कि चार सौ रुपये उसको देना होगा। एक प्रश्न पत्र के लिए ढाई सौ रुपये प्लस विभागीय शुल्क पचास रुपये, टोटल तीन सौ रुपये उसको पे करना पड़ेगा। अगर कोई छात्र कियोस्क के माध्यम से फॉर्म भरता है तो एम पी ऑनलाइन का पोर्टल शुल्क भी साठ रुपये देना होगा। क्लियर, तो ये थी फीस की जानकारी। इसके बाद में उन्होंने परीक्षा की तिथि और पाली की जानकारी दे रखी है छः मार्च दो हज़ार इक्कीस, यहाँ फॉन्ट की प्रॉब्लम आई है, तो छः मार्च दो हज़ार इक्कीस से परीक्षा दो पालियों में होगी। प्रथम पाली सात बजे से आठ बजे तक आपको रिपोर्टिंग टाइम होगा। फिर इसके बाद में साढ़े आठ से नौ बजे तक आपको निर्देश पढ़ने का टाइम होगा और उत्तर अंकित करने का समय नौ बजे से ग्यारह बजे यानी कि दो घंटे की आपकी परीक्षा होगी। दो पालियों में प्रातः और द्वितीय पाली अपराह्न यानी कि दोपहर एक बजे से चालू होगी, यानी कि परीक्षा आपकी परीक्षा का जो टाइम होगा वह तीन से पाँच होगा, आपको एक बजे वहाँ पर रिपोर्ट करना होगा। तो इस प्रकार से उन्होंने परीक्षा की समय सारणी भी जारी कर दी गई। अब आगे देखते हैं कि कुछ उन्होंने जानकारी दी है आपके फॉर्म को लेकर के, आपको परीक्षा को लेकर के। तो अभ्यर्थी का आधार पंजीयन अनिवार्य है, आपको आधार पंजीयन अनिवार्य करना अनिवार्य है, मतलब कि आपको अपना आधार कार्ड बनवा के रखना होगा, ठीक, क्योंकि उसी के आधार पर आपका रजिस्ट्रेशन होगा। प्रत्येक बोर्ड द्वारा आयोजित परीक्षाओं में मूल फोटो युक्त पहचान पत्र लाना अनिवार्य होगा। आपको मतलब अपना फोटो युक्त आईडी जो है, फोटो आईडी लेकर आना होगा, चाहे यू I D द्वारा सत्यापित वेरीफाई होने वाला आधार कार्ड, मतदाता पहचान पत्र, PAN card, driving licence, passport, कोई भी एक आपको ले जाना होगा, ठीक। इसके बाद में उन्होंने बताया है कि परीक्षा में प्रवेश के समय और परीक्षा के दौरान बहुस्तरीय बायोमेट्रिक सत्यापन अनिवार्य है। प्रत्येक छात्र का मल्टी लेवल बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन भी किया जाएगा। <clears throat> ठीक, रिपोर्टिंग समय तक परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति होगी अनुमति होगी, उसके बाद प्रवेश की पात्रता नहीं होगी। इलेक्ट्रॉनिक गैजेट, कोई भी मोबाइल, कैलकुलेटर, लॉक टेबल, पर्चा, कोई भी चीज़ आपको ले जाना वर्जित होगा। ठीक है, तो ये सब जानकारी आपके इसमें दे रखा है। इसके बाद में अगर हम देखें तो <clears throat> उन्होंने जो जानकारी दी है कि आरक्षण तालिका दे रखा है उन्होंने कि कितने परसेंट आरक्षण आपको दिया जाएगा किस पोस्ट के आधार पर। ठीक, तो यहाँ पर देखिए <clears throat> उन्होंने पोस्ट की जानकारी दे रखा है, आप देख पा रहे हैं रेडियो और अदर देन रेडियो। फिर इसके बाद में ग्राउंड ड्यूटी यानी आरक्षण के पदों, जीडी के भी पदवार या पदों का वर्गीकरण निम्नानुसार दर्शाया गया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि प्रत्येक जो भी <clears throat> कैटेगरी है, ओपन कैटेगरी, एक्स सर्विसमैन या female, unreserved, S C, S T, E W S, इन सब के आधार पर पदों का जो है वर्गीकरण किया गया है। क्लियर। फिर चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और कौन कौन सी जानकारी उन्होंने दे रखा है। तो नागरिकता एवं स्थायी निवासी के संबंध में जानकारी दे रखा है कि पद पर नियुक्त होने के लिए उम्मीदवार उम्मीदवार को भारत का नागरिक होना अनिवार्य है। ठीक ना, ऐसे उम्मीदवार जिनके मामले में पात्रता का प्रमाण पत्र आवश्यक हो, इस बात पर अध्यधीन अंतिम रूप से नियुक्त किया जा सकेगा कि राज्य शासन द्वारा उनके पक्ष में आवश्यक प्रमाण पत्र अंततः जारी कर दिया जाए। ठीक, तो इस प्रकार की जानकारी भी दी जा रही है इसमें। और फिर बोला है कि <clears throat> ऐसे अभ्यर्थी जो मध्य प्रदेश के स्थानीय निवासी नहीं है, सिर्फ अनारक्षित अथवा ओपन के अंतर्गत रिक्त पदों हेतु अपना आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। तो मध्य प्रदेश के स्थायी निवासी न होने पर आपको ओपन चैलेंज करना होगा उस पोस्ट के लिए, यानी कि ओपन फॉर्म भरना होगा। ऐसे आवेदकों को आरक्षण अथवा आयु सीमा के छूट का कोई लाभ नहीं मिलेगा और उनकी आयु एक अगस्त 2020 को, यानी कि आयु का निर्धारण एक अगस्त 2020 से किया जा रहा है, को न्यूनतम 18 वर्ष और अधिकतम 33 वर्ष होना चाहिए। मतलब ओपन कैटेगरी कैंडिडेट की अधिकतम उम्र 33 वर्ष निर्धारित की गई है। क्लियर। अब बात करते हैं वेतनमान की। तो आरक्षक जो जीडी है उसके लिए उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार का और आरक्षक रेडियो के लिए भी उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार का वेतनमान रखा गया है। फिर बात करते हैं इसके आगे उन्होंने परीक्षा केंद्र की जानकारी दे रखी है। फिर अध्याय दो में आयु सीमा, जैसा कि हमने बताया कि आयु सीमा का जो निर्धारण है वह एक अगस्त 2020 से किया जाएगा, यानी कि एक अगस्त 2020 को मिनिमम 18 वर्ष और अधिकतम ओपन कैटेगरी में 33 वर्ष की आयु होना चाहिए। फिर उसके आगे उन्होंने महिला आवेदकों के लिए दे रखा है कि अधिकतम पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी, यानी कि अधिकतम जो उम्र होगी वह अड़तीस वर्ष हो सकती है। क्लियर। ये बात है राजपत्रित अराजपत्रित कार्यपालिका, यानी कि मध्य प्रदेश लोक सेवा से भरे जाने वाले पदों के लिए। अगर मध्य प्रदेश लोक लोक सेवा की परिधि के बाहर जो तृतीय चतुर्थ श्रेणी वर्दीधारी पदों के लिए है उसमें न्यूनतम आयु अठारह वर्ष और अधिकतम अड़तीस वर्ष ही रखी गई है रिजर्व कैटेगरी और महिलाओं के लिए। क्लियर। फिर उन्होंने फिर नीचे लिखा है सामान्य प्रशासन विभाग मध्य प्रदेश शासन के आदेश क्रमांक इसके अनुसार बारह मई सत्रह के अनुसार प्रदेश के बाहर के अभ्यर्थियों को किसी भी स्थिति में आयु सीमा में छूट प्राप्त नहीं होगा। प्रत्येक छात्र का मध्य प्रदेश उक्त आदेश की कंडिका तीन के अनुसार तृतीय एवं चतुर्थ श्रेणी के सभी पदों के लिए अभ्यर्थियों का मध्य प्रदेश राज्य के रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन होना अनिवार्य है। ठीक, तो मध्य प्रदेश के रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन होना चाहिए, मतलब कि अभी वो चल रहा हो, अपडेटेड होना चाहिए। ठीक, फिर इसके बाद देखते हैं और क्या जानकारी उन्होंने दे रखा है इसमें। स्थायी निवासी विधवा परित्यक्ता तलाकशुदा सामान्य वर्ग के महिला अभ्यर्थियों के लिए अधिकतम आयु सीमा अड़तीस वर्ष और अनुसूचित जाति जनजाति पिछड़ा वर्ग के लिए भी अड़तीस वर्ष होगी, यहाँ भी उन्होंने लिखा है। ठीक, फिर बच्चे संबंधी जानकारी कि अगर कोई मैरिड कैंडिडेट है तो कोई उम्मीदवार जिसकी दो से अधिक संतान है, जिसमें एक संतान का जन्म छब्बीस जनवरी दो हज़ार एक या उसके पश्चात हो, किसी सेवा या पद की नियुक्ति के लिए पात्र नहीं होगा। तो दो से अधिक संतान होने पर आप पात्रता परीक्षा से वंचित किए जा सकते हैं। बस अब बात करते हैं न्यूनतम शारीरिक अर्हता, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस परीक्षा के लिए। तो आरक्षक जीडी अनारक्षित अनुसूचित जाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के पुरुषों की ऊंचाई जो है एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर और महिला की ऊंचाई एक सौ पचपन सेंटीमीटर होना चाहिए। अगर हम बात करें सीने की तो इक्यासी सेंटीमीटर सीना होना चाहिए और फुलाव पाँच सेंटीमीटर यानी छियासी सेंटीमीटर होना चाहिए। सीने के संदर्भ में महिलाओं पर यह चीज़ लागू नहीं होगी। आरक्षक जीडी अनुसूचित जनजाति की अगर हम बात करें तो अनुसूचित जनजाति में जो हाइट होगी एक सौ साठ सेंटीमीटर पुरुषों की, महिलाओं की एक सौ पचपन सेंटीमीटर। और सीने की अगर बात करें तो उसका छिहत्तर छिहत्तर सेंटीमीटर सीना चौड़ाई होनी चाहिए और फुलाव होने पर इक्यासी सेंटीमीटर। यहाँ भी महिलाओं के क्षेत्र उसमें संदर्भ में ये चीज़ें लागू नहीं होनी चाहिए। अभ्यर्थी का सीना फुलाने एवं बिना फुलाने में कम से कम पाँच सेंटीमीटर का अंतर आवश्यक है। ठीक, इसमें किसी प्रकार की छूट नहीं है। महिला उम्मीदवार के लिए सीने का कोई माप का प्रावधान नहीं है। क्लियर। फिर इसके बाद में यहाँ पे <clears throat> आगे हम देखेंगे कि सभी शारीरिक कोई विकृत नहीं होना चाहिए, है ना, इस प्रकार की कई सारी चीज़ें देखिए। अब आता ही बात है उसकी अर्हता की, शैक्षणिक अर्हता की। तो आरक्षक जीडी के लिए टेन प्लस टू प्रणाली के अंतर्गत दसवीं परीक्षा की, दसवीं कक्षा की परीक्षा अथवा हायर सेकेंडरी परीक्षा समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। ठीक, रेडियो के लिए इस पद के उम्मीदवार को टेन प्लस टू परीक्षा के अंतर्गत बारहवीं पास होना चाहिए। और एन सी वी टी यानी कि राष्ट्रीय व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद या राज्य व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद से मान्यता प्राप्त I T I के दो वर्षीय पाठ्यक्रम, ये उसके कोर्स दे रखे हैं, इन कोर्स में I T I होना चाहिए। ठीक ना, ए आई सी टी द्वारा भी डिप्लोमा हो सकता है। तीन वर्षीय डिप्लोमा निम्नलिखित ट्रेड में electrical, electronic, electronic telecommunication, instrumentation, computer science, information technology, ये सब चीज़ें आवश्यक हैं। क्लियर। और अगर हम बात करें <clears throat> अनुसूचित जनजाति के लिए तो अनुसूचित जनजाति के लिए केवल आठवीं परीक्षा उत्तीर्ण अथवा समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए, आठवीं कक्षा अथवा समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए। तो ये न्यूनतम योग्यता है टेन प्लस टू के अंतर्गत दसवीं कक्षा की परीक्षा अथवा हायर सेकेंडरी अथवा समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए जीडी के लिए। और आरक्षक के लिए आपको डिफरेंट डिफरेंट ये जो दे रखे हैं इन ट्रेड से आपको आईटीआई कम से कम होना चाहिए। क्लियर। तो ये थी यहाँ पे शैक्षणिक योग्यता की। शैक्षणिक अर्हता में कोई छूट नहीं दी जाएगी, किंतु अपवादित मामले में समिति नियुक्त प्राधिकारी की सिफारिश पर किसी ऐसे अभ्यर्थी को अर्ह मान सकेगी जिसके पास यद्यप इस खंड में विहित अर्हताओं में से कोई अर्हता नहीं हो, किंतु जिसने अन्य संस्थाओं द्वारा संचालित परीक्षा ऐसे स्तर से उत्तीर्ण की हो जो समिति की राय में अभ्यर्थी को परीक्षा चयन के लिए पात्र समझती हो। ठीक, समिति अपने विवेकानुसार ऐसे अभ्यर्थियों को भी परीक्षा चयन में सम्मिलित कर सकेगी जो अन्यथा अर्ह हों, किंतु जिन्होंने ऐसे विदेशी विद्यालय विद्यालय से उपाधि प्राप्त की हो जो सरकार द्वारा विशिष्ट रूप से मान्यता प्राप्त ना हो। तो कुछ ऐसी कंडीशन दे रखी है जिसमें उनको प्रति छात्र को परीक्षा के लिए मान्य किया जा सकता है। क्लियर। अब इसके बाद में ये पदस्थापना है तो इकाई दे रखी है, मध्य प्रदेश के जिले हैं जो, उसकी यहाँ पर पूरा वर्णन दे रखा है कि आपको कहाँ कहाँ उसकी पदस्थापना इस परीक्षा के माध्यम से की जा सकती है। अब आती है बात परीक्षा की योजना की। तो परीक्षा योजना, ऑनलाइन परीक्षा प्रथम प्रश्न पत्र समस्त पदों के लिए और द्वितीय प्रश्न पत्र जो है वह आरक्षक रेडियो के उम्मीदवारों के लिए है। क्लियर। तो जो शुरू में दिया था प्रथम प्रश्न एक पेपर और दो पेपर के लिए, तो यहाँ पे देखिए क्लियर हो पा रहा है कि प्रथम प्रश्न प्रश्न पत्र का मतलब है कि समस्त पदों के उम्मीदवारों हेतु, और ऐसे छात्र जो कि आरक्षक रेडियो के लिए बात अप्लाई करेंगे वो उनका द्वितीय प्रश्न पत्र होगा। ठीक, तो ऐसे छात्र जो कि जीडी और रेडियो दोनों के लिए कर रहे हैं उनको दो प्रश्न पत्र देना होगा, और जो केवल जीडी के लिए दे रहे हैं उनको केवल एक प्रश्न पत्र देना होगा। द्वितीय चरण, पहला चरण तो ये हो गया। द्वितीय चरण जो होगा वह शारीरिक प्रवीणता परीक्षा होगी, ठीक ना। केवल प्रथम चरण पात्र उम्मीदवारों को शारीरिक प्रवीणता, शारीरिक आपको मापदंड में खरा उतरना होगा। क्लियर। तो ये थी इसमें जो जानकारी दे रखी है। ऑनलाइन परीक्षा जो होगी दो घंटे की, मैक्सिमम जो मार्क्स होंगे वो सौ अंक का होगा, है ना। और देखते हैं कि आगे क्या जानकारी उन्होंने दे रखा है जो काम की हो अपने। <clears throat> तो अच्छा, फिर ये इसमें शारीरिक अर्हता में एक चीज़ और इन्होंने दे रखा है कि आरक्षक जीडी के जीडी के उम्मीदवारों के लिए जो छात्र हैं वो 800 मीटर की दौड़ सफल होने हेतु समय सीमा, तो आपको 8 मिनट की दौड़ भी देनी होगी 2 मिनट 45 सेकंड में। गोला फेंकने में सफल होने हेतु तय दूरी दे रखी है अठारह उन्नीस फीट की, गोले का वजन seven point two six zero kilogram होगा। तो आरक्षक जीडी के लिए ये भी मान्यता है, लंबी कूद तेरह फीट आपको तय करनी होगी। आरक्षक जीडी महिला होमगार्ड के लिए जो दौड़ होगी चार मिनट की होगी, पंद्रह फीट का गोला होगा, चार किलोग्राम का वजन का, और उसको लंबी कूद दस फीट की तय करनी होगी। इसी प्रकार से भूतपूर्व सैनिक और होमगार्ड के लिए भी उन्होंने क्रमशः दे रखा है मापदंड। तो ये चीज़ भी आपको जो जीडी के छात्र हैं उनको पूरा करना होगा। फिर आरक्षक रेडियो के लिए भी उन्होंने दे रखा है दो मिनट पैंतालीस सेकंड में समस्त श्रेणी के पुरुष उम्मीदवारों को दौड़ पूरी करनी होगी। उन्नीस फीट गोला, seven point two six zero kilogram का वजन, मतलब कि यहाँ पे जो है मापदंड लगभग सेम है जीडी और रेडियो के लिए। क्लियर। अब परीक्षा परिणाम की घोषणा है, तो परीक्षा परिणाम की घोषणा परीक्षा के बाद में की जाएगी। आपको अपना जो मेरिट लिस्ट के आधार पर मिनिमम चालीस प्रतिशत अंक आपको लाना होगा और मेरिट के आधार पर आपकी जो अधिकतम कट ऑफ होगा वो बनाई जाएगी, है ना। फिर बात आती है यात्रा किराया की। तो यात्रा किराया जो है, जो रिजर्व कैटेगरी छात्र हैं उनको यात्रा का किराया भी दिया जाएगा, है ना। तो ये थी लगभग रूल बुक, है ना। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। अब बात आती है कि इसमें जो परीक्षा का जो वो है सिलेबस है उसकी और परीक्षा की जो पैटर्न है उसका, तो इस परीक्षा से संबंधित जो भी जानकारी होगी, जो भी सिलेबस है उसको हम अपने चैनल के माध्यम से पूरा करेंगे, चाहे वह आपकी जनरल अवेयरनेस का हो या फिर मैथमेटिक्स का हो या फिर जियोग्राफी का हो, वो सब चीज़ें हम यहाँ पे अपने चैनल के माध्यम से कवर कराएंगे। अब देखिए परीक्षा हॉल में ले जाने हुए तो सामग्री भी दे रखा है यहाँ पे कि बॉल बॉल वेबसाइट की से डाउनलोड किया हुआ प्रवेश पत्र, काला बाल पॉइंट पेंट आपको ले जाना पड़ेगा, एक फ़ोटो युक्त अपना पहचान पत्र ले जाना होगा, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस आपको वर्जित होगा, वो नहीं ले जाना है, है ना। अच्छा, ये ऑनलाइन परीक्षा केंद्र दे रखा है। ऑनलाइन परीक्षा केंद्र कहाँ पर है? भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, नीमच, रतलाम, मंदसौर, सागर, सतना, खंडवा, गुना, दमोह, सीधी, छिंदवाड़ा और बालाघाट। ये सोलह जिलों में परीक्षा संचालित कर कराई जाएगी आपकी, ठीक है। फिर अच्छा, ये दिया रखा है आपका लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम, सामान्य ज्ञान और तार्किक ज्ञान, ये चालीस अंक का होगा, ये मेजर पार्ट रोल प्ले करेगा। इसकी तैयारी हम अपने चैनल के माध्यम से करवा रहे हैं। सामान्य ज्ञान के लगभग हमारी जो जनरल जियोग्राफी है, अवेयरनेस है, उसके हम चैप्टर क्लियर कर रहे हैं। बौद्धिक क्षमता और मानसिक अभिरुचि, ये तीस नंबर का आएगा। विज्ञान और सरल अंक गणित, ये भी हमारे चैनल के माध्यम से कराया जा रहा है, इसके तीस अंक इसके आएंगे, टोटल सौ मार्क्स का आपका पेपर होगा। सामान्य ज्ञान, तार्किक ज्ञान का, बौद्धिक क्षमता और मानसिक अभिरुचि का, और विज्ञान और सरल अंक गणित का, ठीक है। तो ये थी मोटी मोटी जानकारी। अच्छा, एक चीज़ और, आपको ये जो पेज दे रखा है, ये प्रारूप, प्रमाण पत्र के प्रारूप, इसको आपको स्कैन करना है, प्रिंट निकालना है, इसमें अपनी फ़ोटो, यहाँ पर अपनी फ़ोटो लगानी है, यहाँ पर अपना सिग्नेचर करना है और इसके नीचे जो है यहाँ पर आपको ये टेक्स्ट को पूरा लिखना है। मैं घोषणा करता हूँ, मेरे द्वारा दी गई जानकारी सत्य है, ये सब चीज़ें यहाँ पे लिखनी है और इसको स्कैन करके आपको अटैच करना होगा अपने फॉर्म में, आवेदन फॉर्म में। क्लियर? तो आपकी फ़ोटो और आपका सिग्नेचर यहाँ से लिया जाएगा आपके आवेदन फॉर्म पे। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। चैनल के माध्यम से हम आपकी तैयारी करवाएंगे। आप चैनल के साथ जुड़े रहिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को उसका बेनिफिट मिल सके। तो चलिए मिलते हैं एक नई नई क्लास में, तब तक चैनल साथ बने रहिए। ओके।